Hey guys, thank you so much for coming back. मेरा नाम है Sunil Adhikari. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। देखिए, आज के वीडियो थंबनेल से आपको आइडिया लग गया होगा, AFCAT एग्जामिनेशन के बारे में ए टू जेड पूरा डिस्कशन होने वाला है। सो आज का वीडियो उन सारे ही बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनको भी डिफेंस सेक्टर में अपना कैरियर बनाना है, स्पेशली इंडियन एयरफोर्स से बहुत ज़्यादा प्यार है और ट्वेल्थ के बाद ये सपना बना लिया था या फिर बना लिया है कि हमें जो है एयरफोर्स फील्ड में जाना है, तो उसके लिए शुरुआत से ही हमें प्रिपरेशन करनी होगी। इंडियन एयरफोर्स का सबसे पॉपुलर AFCAT एग्जामिनेशन के बारे में आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और मैं बताने वाला हूं टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद क्या हमें तैयारी करनी है, कैसे हमें प्रिपरेशन करनी है, क्या लेवल रहता है, सारी आपको स्टेप बाय स्टेप में जानकारी दूंगा, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट करें। देखिए, air force common admission test, AFCAT का फुल फॉर्म क्या है? Air force common admission test. तो ये स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए है जिनको भी इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करना है आफ्टर, देखिए ट्वेल्थ के बाद ये होता नहीं है तो आपको ग्रेजुएशन करनी होगी, ग्रेजुएशन के बाद आप कर सकते हैं। लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि अगर आप AFCAT या एयरफोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, ट्वेल्थ में आपको क्या सब्जेक्ट रखने हैं, कितनी परसेंटेज सिक्योर करनी है, वो मैं आपको समझाने वाला हूँ, राइट। ये एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, इंडियन एयरफोर्स ही ये एंट्रेंस कंडक्ट करता है और मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। देखिए बेसिकली यहाँ पर दो पोस्ट है, मोटी मोटी दो पोस्ट है हमारी। एक होती है फ्लाइंग ब्रांच, दूसरी है ग्राउंड ड्यूटी। ग्राउंड ड्यूटी के दो सब पार्ट हैं, एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल, राइट। दो पोस्ट है मेन, फ्लाइंग ब्रांच और दूसरी हमारी ग्राउंड ड्यूटी। ग्राउंड ड्यूटी में दो पार्ट हैं, एक टेक्निकल होता है एक नॉन टेक्निकल होता है, राइट। देखिए बेसिकली ज़्यादातर ये प्रेफर करती है साइंस बैकग्राउंड के बच्चों को, क्योंकि फ्लाइंग ब्रांच के लिए सिर्फ और सिर्फ साइंस का बैकग्राउंड आपका एप्लीकेबल होता है, माना जाता है। ग्राउंड ड्यूटी में जो टेक्निकल होता है वहाँ तो साइंस ज़रूरी है, लेकिन नॉन टेक्निकल के लिए अगर आप आर्ट्स और कॉमर्स के हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसकी ब्रीफ जो एलिजिबिलिटी है आपको अच्छे से मैं समझाने वाला हूँ, राइट। बेसिक पहले जानकारी देख लें। Name of the examination AFCAT पता लग गया, कंडक्टिंग बॉडी आपको पता लग गया, एयरफोर्स से कंडक्ट कराती है। दो पोस्ट ग्राउंड ड्यूटी के लिए और हमारी फ्लाइंग ब्रांच के लिए। वैकेंसी बच्चों अप्रॉक्स हमारी 300 के नियर अबाउट निकलती है। नेशनल लेवल का ये एग्जामिनेशन है, इंडिया के आप किसी भी कोने में हैं आप ये एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, अच्छी बात यह है इस एग्जामिनेशन की साल में ये दो बार होता है, एक फरवरी के नियर अबाउट में फॉर्म निकलते हैं, एक बार अगस्त में फॉर्म निकलते हैं, राइट। अगर आप अभी एग्जामिनेशन का वीडियो देख रहे हैं तो अभी भी इसके फॉर्म बस निकलने ही वाले हैं, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो हर साल इसके फॉर्म फरवरी में और अगस्त में निकलते हैं, तो आप इंडियन एयरफोर्स की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट में बताने वाला हूँ, उसमें लॉगिन कर कर आप चेक कर सकते हैं, राइट। गवर्नमेंट जॉब्स में आता है बच्चों ये, तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपको गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करनी है तो आपके लिए बहुत ही शानदार डिफेंस की ये गवर्नमेंट जॉब होगी। एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ ऑनलाइन होता है, मोड हमारा पेपर भी हमारा ऑनलाइन होता है, कंप्यूटर बेस्ड ये टेस्ट होता है, सेंटर्स आपको अलॉट होते हैं, वहाँ जाकर आप एमसीक्यू बेस्ड हमारा टेस्ट होता है वो आप देते हैं, राइट।
टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर दो पेपर होते हैं बच्चों, एक होता है AFCAT और एक इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट होता है हमारा। AFCAT के लिए हमें 100 क्वेश्चंस होते हैं और EKT का पूरा फॉर्मेट बताऊंगा, वहाँ पर 50 क्वेश्चन होते हैं। एग्जाम सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में कंडक्ट होता है। सिलेक्शन प्रोसेस में अगर मैं बात करूं तो तीन स्टेजेस बेसिकली आपको क्लियर करनी पड़ती है। रिटन टेस्ट, एक इंटरव्यू स्टेज जिसको हम AFSB बोलते हैं, जिसे NDA और CDS में SSB होता है, वैसे यहाँ पर AFSB होता है। और मेडिकल एग्जामिनेशन तो डिफेंस जितने भी एग्जामिनेशन उसका मेन पार्ट रहता ही है, राइट। तो तीन मेन स्टेजेस आपको क्लियर करनी है। सैलरी बहुत ही शानदार है, 85,000 अप्रॉक्स आपकी सैलरी रहती है। और ऑफिशियल वेबसाइट आप नोट कर सकते हैं afcat.cdac.in, ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप जब भी रिक्रूटमेंट निकलता है तो सारी डिटेल्स, सब कुछ, फॉर्म रजिस्ट्रेशन वगैरह, एडमिट कार्ड वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है, राइट। एलिजिबिलिटी देखिए, दो मेन जो हमें क्राइटेरिया है फ्लाइंग ब्रांच के लिए, 20 से 24 आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, एज लिमिट 20 से 24 के बीच होनी चाहिए। ट्वेल्थ में आपके मिनिमम 60% मार्क्स होने चाहिए, फिजिक्स में भी और मैथमेटिक्स में भी, मतलब PCM background होना ज़रूरी है या फिर PCMB भी है आपका, तो फिजिक्स और मैथमेटिक्स दोनों में ही 60% मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ लेवल में। उसी के साथ साथ तीन साल का ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए, तीन साल का ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए, या फिर आपका BE BTech होना चाहिए, इंजीनियरिंग में आपकी डिग्री होनी चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। 60% मार्क्स आपके साइंस में होने चाहिए, PCM आपका बैकग्राउंड मतलब फिजिक्स और मैथमेटिक्स में होने चाहिए। ग्रेजुएशन में हो सकता है साइंस बैकग्राउंड था, ग्रेजुएशन में कुछ और कर लिया तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, राइट, तब भी आप दे सकते हैं। या फिर अगर आपने इंजीनियरिंग ही कर ली है ग्रेजुएशन के बाद, या ग्रेजुएशन में ट्वेल्थ के बाद इंजीनियरिंग कर ली है, तो कोई भी वहाँ पर इशू नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं फ्लाइंग ब्रांच के लिए, राइट। लेकिन मेजर क्या है, मेजर चीज़ ये नोट करनी है आपको, फ्लाइंग ब्रांच के लिए ट्वेल्थ में ट्वेल्थ में स्पेशली ट्वेल्थ में साइंस बैकग्राउंड होना ज़रूरी है और फिजिक्स और मैथमेटिक्स में 60% आपको स्कोर करना ज़रूरी है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। ग्राउंड ड्यूटी में दो चीज़ें आती हैं, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल। टेक्निकल के लिए साइंस बैकग्राउंड होना ज़रूरी है, नॉन टेक्निकल के लिए साइंस बैकग्राउंड होना ज़रूरी नहीं है। सिर्फ ग्रेजुएशन भी है आपका किसी भी स्ट्रीम से, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर 20 से लेकर 26 साल है, कोई कन्फ्यूज़न तो नहीं है। ग्राउंड ड्यूटी में अप्लाई करने के लिए एज लिमिट 20 से 26 साल है। टेक्निकल के लिए अगेन वही जो फ्लाइंग ब्रांच का बैकग्राउंड है वही आपको यहाँ पर भी चाहिए। यहाँ पर ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथमेटिक्स में 60% अबव आपका स्कोर होना चाहिए और ग्रेजुएशन आपकी इंजीनियरिंग से होना ज़रूरी है टेक्निकल के लिए, राइट। तो ये हमें ध्यान रखना है, राइट। टेक्निकल के लिए क्योंकि यहाँ पर साइंस बैकग्राउंड होना ज़रूरी है, तो इसलिए टेक्निकल के लिए हमें वही चीज़ आपको अप्लाई करनी है और ध्यान रखना है। नॉन टेक्निकल के लिए सिर्फ ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन भी आप तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो रहा है, कोई कन्फ्यूज़न तो नहीं है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर सेकंड जो स्टेज है AFSB, वहाँ पर दो तीन राउंड होते हैं। पहला जो टेस्टिंग स्टेज फर्स्ट होती है वहाँ पर दो राउंड होते हैं, ऑफिसर इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट और PPDT, picture perception and discussion test. Testing stage two जो है हमारी, वहाँ पर आपको चार टेस्ट होते हैं, साइकोलॉजिकल, ग्रुप टेस्ट, AFSB और computerised pilot selection system test, CPSS इसको बोला जाता है, राइट। जैसे ही आप स्टेज क्लियर कर लेते हैं देन आता है medical examination, right. Medical examination देने के बाद शॉर्टलिस्ट करे जाते हैं कैंडिडेट ज्वाइनिंग लेटर्स के लिए, right. Recommended candidates will be called for the medical examination, and after the medical examination a final merit list would be prepared on the basis of marks secured by the candidate in written as well as in AFSB interviews. यहाँ तक क्लियर हो रहा है। अब आगे देख लेते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है। देखिए, ऑब्जेक्टिव टाइप हमारा क्वेश्चंस पेपर रहता है, AFCAT और EKT दोनों के ही AFCAT और EKT के पेपर जो है इंग्लिश में आते हैं, राइट। हर करेक्ट आंसर का आपको थ्री मार्क्स मिलते हैं, नेगेटिव मार्किंग वन मार्क्स की है और अगर इनकेस कोई क्वेश्चन छोड़ देते हैं तो वहाँ पर आपका मार्क्स नहीं कटता है। तो आप देख सकते हैं AFCAT के लिए आपको दो घंटे सौ क्वेश्चंस तीन सौ मार्क्स के आते हैं। सेक्शंस आप देख सकते हैं, वर्बल का आता है, न्यूमेरिकल का आता है, रीजनिंग का आता है, जीके का आता है और मिलिट्री एप्टीट्यूड का आता है। EKT की बात करें 45 मिनट्स मिलते हैं, 50 क्वेश्चंस आते हैं, 150 मार्क्स के होते हैं और टेक्निकल क्वेश्चंस आते हैं मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड के, right. Candidates who are opting for ground duty branch have to pass both AFCAT and EKT। जो ग्राउंड ड्यूटी में टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहा है उसको EKT और AFCAT दोनों एग्जामिनेशन देने की ज़रूरत है। क्लियर हो रहा है, राइट। नहीं तो सिर्फ आप अगर फ्लाइंग वगैरह के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको AFCAT ही देना है, लेकिन अगर आप टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहे हैं ग्राउंड ड्यूटी में तो उसके लिए EKT भी AFCAT के साथ देना ज़रूरी है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है बच्चों? तो उम्मीद कर रहा हूँ AFCAT examination से जुड़े हर डाउट आपके इस वीडियो के बाद क्लियर हो गए होंगे। कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। ऐसे ही वीडियोस रेगुलर इस चैनल पे आते रहेंगे, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और कोई भी कैरियर को लेकर कंफ्यूजन में है आप तो मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। बात करने का लिंक या बात करने का प्रोसीजर हमारा जूम कॉल के थ्रू रहता है, उसका कंसल्टेशन आप डिस्क्रिप्शन से बुक कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने लिंक आपको प्रोवाइड करा रखा है, राइट। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.